दोस्तों, आपने गॉड फादर ट्रायोलॉजी तो देखी होगी, काफ़ी फेमस है और इस ट्रायोलॉजी के फर्स्ट पार्ट में डॉन वीटो कॉर्लियन का एक डायलॉग है and I quote, I do not trust the society to protect us. I have no intention of putting my fate in the hands of men whose only qualification is that they manage to con a block of people to vote for them. Unquote. सीधी सी बात यह है कि चाहे लेफ्ट हो या राइट हो, आज के पॉलिटिशियंस बिल्कुल भरोसे के लायक नहीं है, चाहे वो congress हो चाहे वो BJP हो। congress ने पिछले पिछले नौ साल में नौ बड़े स्कैम्स किए और छोटे-मोटे इतने स्कैम्स किए कि उनकी गिनती रखना भी मुश्किल है। चाहे वो 2G Scam हो या Augusta Westland, टेलीकॉम से लेकर डिफेंस तक हर जगह आपको congress के स्कैम्स बिल्कुल मिल जाएंगे। पर मोदी जी तो हमारे शेर हैं, वे छोटे-मोटे स्कैम्स तो करते नहीं हैं, इसीलिए BJP ने एक ही स्कैम से, तो चलिए आज बात करते हैं उस एक बड़े स्कैम की जिसे हम Electoral Bond Scam करते हैं। और इस एक स्कैम से BJP ने पूरे करप्शन के सिस्टम को लीगलाइज ही नहीं, ओपेक भी बना दिया, इनविजिबल बना दिया। मेरा नाम है ईशान फौजदार और आप देख रहे हैं the Upfront. दोस्तों, ये जो Electoral Bonds की स्कीम है ये 2017 के फाइनेंस एक्ट में लाई गई थी। ये क्या है और ये कैसे काम करती है ये समझने से पहले अगर हम ये समझ लें कि 2016, 17 और 18 के फाइनेंस एक्ट्स में क्या चेंज किए गए, तो हमें एक अच्छा फाउंडेशन मिलेगा और हमें एक कॉन्टेक्स्ट मिलेगा Electoral Bonds को ज़्यादा बेहतर तरीके से समझने का। ऑर्डर में चलते हैं। पहले आता है Finance Act 2016। अब Finance Act 2016 में BJP ने फॉरेन कंट्रीब्यूशन रेगुलेशन एक्ट यानी एफसीआरए में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अमेंडमेंट किया। एफसीआरए के अंडर एक रेस्ट्रिक्शन था कि जो फॉरेन की कंपनीज थी वो political parties को पैसे डोनेट नहीं कर सकती थी, यानी फॉरेन funding इलीगल थी। लेकिन 2004 से लेके 2012 के बीच में BJP और congress ने एक लंदन बेस्ड कंपनी वेदांता से डोनेशंस लिए और इसके अगेंस्ट उन पे केस हुआ। अब दिल्ली हाई कोर्ट में जब ये केस गया तो दिल्ली हाई कोर्ट ने साफ ये कह दिया कि ये जो फॉरेन फंडिंग्स इन दोनों पार्टी, पार्टीज़ के पास आई हैं ये इलीगल हैं। इसके बाद ये केस गया सुप्रीम कोर्ट के पास, लेकिन सुप्रीम कोर्ट से बचने के लिए BJP ने इस एफसीआरए का लॉ ही बदल दिया। इन्होंने फॉरेन कंपनी की डेफिनेशन ही चेंज कर दी अमेंडमेंट करके और इस अमेंडमेंट को रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई कर दिया 26 सितंबर 2010 से। इसका रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई कर दिया, इसका मतलब ये हुआ कि 2010, 26 सितंबर 2010 के बाद से जितने भी इलीगल फॉरेन डोनेशंस आए हैं किसी भी political party के पास, सारे के सारे लीगल हो गए। ये अमेंडमेंट करके BJP ने खुद को और बाकी सारे political parties को, congress को सुप्रीम कोर्ट से बचा लिया। इसके बाद आता है Finance Act 2017। अब Finance Act 2017 में BJP ने कंपनीज एक्ट में एक इम्पॉर्टेंट अमेंडमेंट किया। कंपनीज एक्ट में एक रेस्ट्रिक्शन था कि कोई भी कंपनी अपने पिछले तीन फाइनेंशियल ईयर के प्रॉफिट का सिर्फ 7.5% ही किसी भी political parties को डोनेट कर सकती थी। बड़ा ही लाजिम सा बात है, क्योंकि कोई भी कंपनी अपने प्रॉफिट का ही कुछ पैसा देना चाहेगी, अगर वो लॉस में रहेगी तो क्यों ही वो डोनेट करेगी। भिखारी अपना पैसा डोनेट करेगा क्या? नहीं करेगा। तो जो कॉरपोरेट funding थी उस पर एक कैप लगाया हुआ था। 2017 के फाइनेंस एक्ट में BJP ने कंपनीज एक्ट में अमेंडमेंट करके ये जो कैप थी 7.5% की, इसे हटा दिया। इसका मतलब ये हुआ कि अब कोई भी कंपनी कितना भी पैसा किसी भी political parties को दे सकती थी, दे सकती है, चाहे वो अपने मन से दे या फिर, तो आप जानते ही हैं। सीक्वेंस को फॉलो कीजिएगा। पहले फॉरेन funding को लीगल कर दिया गया, उसके बाद funding पे जो कैप था उसे हटा दिया गया, funding अनलिमिटेड कर दी गई। अब फाइनली आते हैं Finance Act 2018। Finance Act 2018 जो है वो उतना इम्पोर्टेंट नहीं है, लेकिन उसे एक फॉलोअप बोला जा सकता है Finance Act 2016 का। अब आपको याद होगा Finance Act 2016 में BJP ने जो एफसीआरए में अमेंडमेंट था उसे 2010 तक रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई किया था। इस तो 2018 के फाइनेंस एक्ट में BJP ने अमेंड करके उसे, उस रेगुलेशन को 1976 तक रेट्रोस्पेक्टिवली अप्लाई कर दिया। मतलब इसका मतलब यही हुआ कि अब 1976 के बाद से जितने भी इलीगल फॉरेन डोनेशंस आए हैं political parties के पास, सारे के सारे लीगल हो गए। और आपको ध्यान रखने की ज़रूरत है कि ये सारे अमेंडमेंट्स जो हो रहे हैं, इसे, इससे जनता को कोई फ़ायदा नहीं हो रहा है। ये सारे political parties खुद को बचाने के लिए कर रहे हैं और इसी वजह से ये सारे जो एक्ट्स हैं ये धूमधाम से बिल्कुल सारे political parties ने मिलकर पास किए। तो अब तक की कहानी हमारी ये रही कि जो फॉरेन funding है वो 1976 से लेकर रेट्रोस्पेक्टिवली लीगल हो चुकी है और funding के ऊपर से कैप हट चुकी है। यानी अब कोई भी कंपनी हो, चाहे फॉरेन हो चाहे इंडियन हो, वो कितना भी पैसा किसी भी political parties को डोनेट कर सकती है, दे सकती है। अब इस कॉन्टेक्स्ट में रखते हैं electoral bonds को। क्या है electoral bonds? बड़े सिंपल शब्दों में electoral bonds एक नई करेंसी है, बियरर बॉन्ड्स हैं जो पॉलिटिकल funding के लिए लाए गए थे। मान लेते हैं कि मेरा मन है कि मुझे BJP को हज़ार रुपये डोनेट करने हैं, हज़ार रुपये देने हैं। अब मैं ये हज़ार रुपये BJP को डायरेक्टली नहीं दे सकता, मुझे पहले स्टेट बैंक ऑफ India जाना होगा, वहाँ से एक इलेक्टोरल बॉन्ड खरीदना होगा हज़ार रुपये का, फिर मुझे ये इलेक्टोरल बॉन्ड जाके BJP को देना होगा और फिर BJP जाके ये electoral bond State Bank of India को दिखाएगी और स्टेट बैंक फिर उन्हें हज़ार रुपये देगी। ये पूरा का पूरा सिस्टम है electoral bonds का। इंपॉर्टेंट बात ये समझना है कि ये जो बॉन्ड पेपर है इस पे ना आपका नाम होगा ना आप जिस political parties को डोनेट कर रहे हैं उसका नाम।
तो एक पूरी की पूरी अनोनिमिटी है, किसी को पता नहीं चलेगा कि किसने किसको कितने पैसे दिए। दोस्तों, आपको याद होगा कि 2G Scam में क्या हुआ था। कुछ पर्टिकुलर टेलीकॉम कंपनीज को अनफेयर एडवांटेज दिया जा रहा था in the distribution of 2G spectrums around the country. अगर मैं आपको कहूँ कि आज के समय में अगर ऐसा 2G Scam हो भी गया तो हमें पता नहीं चलेगा, तो आपको कैसा लगेगा सुन के? Electoral bonds बिल्कुल यही काम कर रहा है दोस्तों। आज फॉरेन funding अलाउड है और अनलिमिटेड funding अलाउड है। साथ ही साथ electoral bonds के थ्रू अगर funding हुई तो वो बिल्कुल ओपेक है, अनोनिमस है, हमें भनक भी नहीं लगी कि लगेगी कि किस कंपनी ने किस पार्टी को कितने पैसे दे दिए। अब अगर ऐसे सर्कमस्टांस में किसी भी फॉरेन कंपनी ने किसी political party को खूब ज़ोर शोर से पैसे डोनेट करके किसी प्रोजेक्ट को अपने नाम करने को कहा, तो क्या हमें पता चलेगा? नहीं। लेकिन क्या ये corruption है? क्या ये अनफेयर है? हाँ। तो इस तरह से कोई भी पार्टी, चाहे वो कोई भी कंपनी, चाहे वो इंडियन हो या चाहे वो फॉरेन हो, वो political parties को अनोनिमसली अनलिमिटेड जितना पैसा वो चाहे उतना पैसा देकर किसी भी प्रोजेक्ट को अपने नाम कर सकती है। और इस टाइप के corruption को आज बिल्कुल लीगल और इनविजिबल बना दिया गया है electoral bonds के थ्रू। एक छोटा सा नंबर है 21000000000, यानी 210 करोड़। इतने रुपए BJP को पहले इलेक्टोरल बॉन्ड से मिले। And let me tell you that this 201, 210 crore is 95% of all the money which was gathered through electoral bonds. मतलब सारे के सारे political parties को जितने पैसे मिले उसमें से 95% BJP के थे electoral bonds के थ्रू। इसके बाद भी सरकार जो अनोनिमिटी का प्रॉमिस करके electoral bonds को लाई थी कि कुछ जो डोनर्स हैं वो अगर किसी पर्टिकुलर political party को पैसे देते हैं तो दूसरे political parties उन्हें हरास करते हैं, इसीलिए ये अनोनिमस किया जा रहा है। ये अनोनिमस वाला वादा भी एक जुमला था। नितिन सेठी के 6 पार्ट आर्टिकल सीरीज़ में हमें ये पता चलता है कि ये जो अनोनिमिटी का जो, जो प्रॉमिस था ये झूठ था, क्योंकि electoral bonds लाने के बाद जो electoral bonds के रूल आए उसमें लिखा था, and I quote, the information furnished by the buyer shall be treated confidentially by the authorized bank and shall not be disclosed to any authority for any purpose except, यही except के बाद सब झोल शुरू होता है, except When demanded by competent court or upon registration of criminal case by any law enforcement agency. सरकार ने electoral bonds लाने के समय ये सब हमें नहीं बताया था कि कुछ एक्सेप्शंस होंगे, कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस होंगे, लेकिन electoral bonds लाने के बाद जो रूल्स हैं उसमें इसने एक, इन्होंने एक एक्सेप्ट डाल दिया। और हम बहुत अच्छी तरह से जानते हैं कि आज जो हमारे देश में law enforcement, so called law enforcement agencies हैं, वो किसके अंडर काम करती हैं, किसके दबाव में काम करती हैं और किसके उंगलियों पर नाचती हैं। तो अब तक की कहानी एक लाइन में मैं आपको बताऊं तो ये है कि कोई भी कंपनी, फॉरेन हो या इंडियन, कितने भी पैसे देकर अनोनिमसली अपना कोई भी काम किसी भी सरकार से करवा सकती है और हमें कुछ नहीं पता चलेगा। अब आप सोचेंगे कि इससे बुरा क्या हो सकता है, मतलब पूरा का पूरा करप्शन का सिस्टम लीगल हो गया, इससे बुरा क्या हो सकता है। मैं बताता हूँ इससे बुरा क्या है। Official Documents हैं जो हमें ये बताती हैं कि इस सरकार ने आरबीआई के अगेंस्ट जाकर electoral bonds लाए। आरबीआई electoral bonds के अगेंस्ट थी। Official Documents है इस सरकार के पार्लियामेंट से झूठ बोलने के। सरकार ने पार्लियामेंट को झूठ बोला कि इलेक्शन कमीशन को इलेक्टोरल बॉन्ड से कोई प्रॉब्लम नहीं है, जबकि डॉक्यूमेंट्स हमें ये बताते हैं कि इलेक्शन कमीशन को इलेक्टोरल बॉन्ड से काफ़ी प्रॉब्लम्स थी। ऑफिशियल डॉक्यूमेंट इस बात के भी हैं कि सरकार ने अपने ही बनाए electoral bonds के रूल को इलीगली तोड़कर electoral bonds के सेलिंग के लिए एक अलग से एक स्पेशल विंडो खुलवाया। ये थी पूरी की पूरी electoral bonds की कहानी, Electoral Bond Scam की कहानी, एक ऐसा स्कैम जिसने पूरा का पूरा करप्शन सिस्टम को लीगल और इनविजिबल बना दिया। अब शायद आपको ये समझ में आएगा कि political party चाहे लेफ्ट की हो, चाहे राइट की हो, चाहे BJP हो, चाहे congress हो, अपने फ़ायदे करने के लिए, अपने फ़ायदे के लिए स्कैम्स करने के लिए पीछे नहीं हटती। 2017 का फाइनेंस बिल हो, 16 का फाइनेंस बिल हो या 18 का फाइनेंस बिल हो, बड़े धूमधाम से पास हुआ क्योंकि political parties के फेवर में था, वो जनता के फेवर में नहीं। और BJP ने तो ये इन सारे स्कैम्स को सरपास करते हुए एक इतना बड़ा स्कैम कर दिया कि पूरा का पूरा सिस्टम, करप्शन सिस्टम ही लीगल हो गया और हमें इस बात के बारे में पता भी नहीं है। वो कहते हैं ना, सौ सोनार की एक लोहार की। दोस्तों, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया, आप, आप हमारा काम पसंद आ रहा है तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें, हमारी अन्य वीडियोस को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को दबाएं ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले जब भी हम कोई नया वीडियो लेकर आए। धन्यवाद दोस्तों।